हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Agni Android mobile phone में आप जो है fast torch setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये fast torch setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। इसके बाद आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। सिस्टम के इस ऑप्शन पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ये ऑप्शन मिल जाएगा, जेस्चर पे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में सबसे नीचे fast torch का ऑप्शन मिलेगा, fast torch पे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको fast torch के इस पेज में fast torch के ठीक सामने आपको एक बटन दे रखा है, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये सेटिंग आपकी इनेबल हो जाती है, यानी कि ऑन हो जाती है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जब भी आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन जो है ऑफ होगी या स्क्रीन ऑन होगी इस तरीके से, यानी कि लाइट ऑफ है या ऑन है, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपको अपने मोबाइल फ़ोन को जो है चॉपिंग मोशन में दो बार इस तरीके से करना है, ठीक है। तो इस तरीके से कीजिए, झटके से करना है, आराम आराम से करेंगे तो कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर जो है झटके से करेंगे दो बार चॉपिंग मोशन में, तो इससे होता क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जो टॉर्च होती है ये ऑन हो जाती है, ठीक है। अब आपको जो इस टॉर्च को बंद करने के लिए आपको उसी मोशन में आपको दो बार करना है इस तरीके से, ठीक है। तो आपकी जो टॉर्च है ये आपके मोबाइल फ़ोन की ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगी, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने से आपकी ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है, आपकी जो टॉर्च है मोबाइल फ़ोन की इसको जो है शॉर्टकट तरीके से इनेबल कर देती है, ठीक है। तो अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है, कि कैसे आप इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है fast torch. Fast torch आप यहाँ पर जो है टाइप कीजिए इस तरीके से, fast torch जो सेटिंग का नेम है वो आपको पूरा पूरा टाइप करना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में ये जो fast torch का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सेलेक्ट करना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट खुद ब खुद इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और सेटिंग को हाईलाइट करेगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।